दोस्तों, हर साल फिल्में कई आती हैं, मगर लोगों के दिलों पर छाप कम ही छोड़ पाती हैं। हम आज आप लोगों के लिए बहुत ही खास तरह की थ्रिल से भरी हुई एक फिल्म को एक्सप्लेन करेंगे। ये कहानी एक ऐसे कस्बे से शुरू होती है जहां पर 35 साल पहले 3 लड़कियों की बड़ी बेरहमी से हत्या कर दी गई और आज उन्हीं लोगों की कहानी को हेलोइन पर सभी को बताई जा रही है। जिन लड़कियों की हत्या की गई उनकी उम्र मात्र 16 साल की थी और उन पर 16 बार चाकू से वार किया गया था। हत्यारों ने सभी हत्याएं नकाब पहनकर की थी, इसलिए वो आज तक पकड़े नहीं जा सके और इसी की वजह से उन हत्यारों के नाम स्वीट 16 किलर के नाम से प्रसिद्ध हो गया। लोग हेलोइन पर उन्हीं किलर जैसे गेटअप लेते थे। अगले सीन में हम जिम्मी नाम की एक लड़की को देखते हैं जिसकी अमिलिया नाम की एक दोस्त होती है। दोनों कंसर्ट में जाना चाहते हैं, लेकिन उनके माता पिता उन्हें इजाजत नहीं दे रहे होते हैं। हालांकि दोनों अपनी रक्षा करना जानते हैं। जिम्मी कराटे में चैंपियन है, लेकिन उनके माता पिता का डर की वजह उनके दिल का पुराना डर है। यहाँ हमें पता चलता है कि जिन लड़कियों की हत्या की कहानियां हमने सुनी वो अमीलिया और जिमी के माता पिता के क्लास फेलो थे और इसी समय जिमी के पिता इस लड़ाई को खत्म करने का फैसला करते हैं और वो जिमी और अमीलिया को कंसर्ट में लेकर चले जाते हैं। अब जिमी की माँ घर पर अकेली रह जाती है। कुछ बच्चे उनके पास हेलोइन का उपहार लेने आते हैं, लेकिन तभी स्वीट 16 किलर उनके घर पर आ जाता है और वो जिम्मी की माँ को मारना चाहता है। किलर घर के अंदर की तरफ आने की कोशिश कर रहा होता है। जिम्मी की माँ तभी दरवाजा बंद कर देती हैं और तुरंत पुलिस को फोन करके सूचित कर देती हैं, लेकिन तभी किलर दरवाजा तोड़कर घर के अंदर आ जाता है। और पैम यानी जिम्मी की माँ हत्यारे को मारने के लिए दराज से एक बंदूक निकालती हैं, लेकिन यहाँ पर हत्यारा बंदूक पकड़ लेता है और उन पर ही हमला करना शुरू कर देता है। वहां पर पैम अपनी सेल्फ डिफेंस करती है क्योंकि वो कराटे की चैंपियन रह चुकी है। पैम लड़ते लड़ते किचन के तरफ जाकर चाकू निकाल लेती है और हत्यारे से कहती है कि तुम यहाँ से चले जाओ, नहीं तो पुलिस आ ही रही होगी। किलर ये सुनकर थोड़ा घबरा जाता है और वहां से मुड़कर चला जाता है। पैम को लगता है कि किलर वहां से चला गया होगा, लेकिन अचानक से किलर पीछे से आकर पैम पर हमला कर देता है और उस पर कई बार चाकू से वार कर बड़ी बेरहमी से उसे मार देता है। पैम को मारकर किलर वहां से भाग जाता है और तभी वहां पर पुलिस पहुंच जाती है। न्यूज रिपोर्टर क्रिस लाइव आकर सभी को बताता है कि पैम को भी 16 बार चाकू से मारा गया, यानी कि एक बार फिर से स्वीट 16 किलर वापस आ गया है। जिमी अपनी मां की हत्या से बहुत दुखी होती है। अगले दिन स्कूल में अधिकारी आते हैं और मर्डर के मामले की जांच के लिए जिमी को अपने पास बुलाते हैं, जहां पर उसे बताया जाता है कि पैम कई दिनों से किसी क्रिस नाम के एक न्यूज रिपोर्टर के संपर्क में थी। तब जिम्मी क्रिस से जाकर मिलती है और वह उससे पूछती है कि तुमने मेरी मां को इतने सारे मैसेज क्यों भेजे हैं।
क्रिस जिमी को बताता है कि हत्यारे ने कुछ दिन पहले तुम्हारी माँ को एक नोट भेजा था जिसमें लिखा था कि अगला नंबर तुम्हारा होगा, इसलिए हम लोग साथ में मिलकर सीरियल किलर को पकड़ने के लिए काम करते थे। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जिमी अमेलिया से अपनी माँ के मौत के बारे में चर्चा कर रही होती है। वहां पर हम देखते हैं अमेलिया ने अपने साइंस प्रोजेक्ट के लिए अपनी मॉम की आइडिया को यूज करते हुए एक टाइम मशीन पर काम कर रही होती है। अमेलिया वहां पर पैम को बताती है कि उसने टाइम मशीन में वो तारीख डाली है जिस टाइम 35 साल पहले उसकी मां के दोस्तों की स्वीट 16 ने हत्या कर दी थी, जिसके बारे में अमेलिया जिमी को कहती है कि अगर हम पास्ट में चले जाएं और पिछली हत्याओं को रोकें तो शायद तुम्हारी मां को हम जिंदा कर सकते हैं और वो हमारे साथ जिंदा होंगी। लेकिन एक प्रॉब्लम है कि मशीन ठीक से काम नहीं कर रही। दोनों उस मशीन को एक्टिव करने में लग जाते हैं। जब रात को अमेलिया और जिमी दोनों उस टाइम मशीन के पास होते हैं और एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं, अचानक स्वीट 16 किलर भी वहां पर जिमी पर हमला करने आ जाता है। जिमी खुद को बचाने के लिए टाइम मशीन में छिप जाती है और किलर अभी भी जिमी को चाकू से मारने की कोशिश कर रहा होता है। तभी गलती से उसका चाकू टाइम मशीन में घुस जाता है। जैसे ही चाकू टाइम मशीन में घुसता है, हम देखते हैं कि मशीन चालू हो जाता है और देखते ही देखते जिमी उस डेट पर पहुंच जाती हैं जब स्वीट 16 ने अपना पहला मर्डर किया था। पास्ट में जाते जाते टाइम मशीन टूट जाता है। जिमी टाइम मशीन को छिपा देती है और फिर वो अपने पेरेंट्स के कॉलेज में जाती है। उस कॉलेज में वो तीन लड़कियों से भी मिलती है जिनकी हत्या की कहानी वो सुनती आ रही है। यहाँ पर एक लड़की जिमी को परेशान करने के लिए उस पर खूब गेंदे मारती है। तभी जिमी अपनी माँ पैम को देखती है जो अपनी स्कूल टाइम में काफी बोल्ड हुआ करती थी। साथ ही उनका पूरा ग्रुप भी स्कूल में काफी मशहूर था। इसके बाद जिमी अमेलिया के पास जाती है और उसे कहती है कि मैं फ्यूचर से आई हूँ, आपकी डायरी की मदद से आपकी बेटी अमेलिया ने एक टाइम मशीन बनाई है जिसका प्रयोग करके मैं यहाँ तक पहुंची हूँ। अमेलिया की माँ के लिए उसकी बातों पर यकीन करना मुश्किल नहीं था, क्योंकि वो वास्तव में टाइम मशीन पर अपना शोध कर रही होती हैं और जबकि उन्होंने अपनी रिसर्च की डायरी के बारे में किसी को नहीं बताया होता है।
क्यों था
जिमी अमेलिया की माँ को बताती है आज रात उनके ग्रुप की 3 लड़कियों की हत्या हो जाएगी और कई साल बाद वही हत्यारा मेरी माँ को भी मार डालेगा।
और इन्हीं सब
सभी चीजों को ठीक करने के लिए मैं यहाँ आई हूँ। जिमी अमेलिया की माँ को अपनी टाइम मशीन के पास ले जाती है, उसे बताती है कि ये टाइम मशीन पहले काम नहीं कर रही थी, लेकिन जब उस हत्यारे ने मुझे मारने की कोशिश, गलती से उसका चाकू इस टाइम मशीन में चला गया और फिर अचानक से मशीन काम करने लगी।
और की
अमेलिया की माँ का कहना है कि इसमें एक कंडक्टर की कमी थी जिसे इस चाकू ने पूरा कर दिया, इसलिए यह मशीन चालू हो गया। और फिर अमेलिया की माँ उस टाइम मशीन को ठीक करना शुरू कर देती हैं। प्रेजेंट में हम देखते हैं कि जिमी के लापता होने पर कई लोग उसे ढूंढ रहे होते हैं। उसके पिता काफी परेशान हैं, पुलिस उसे ढूंढने की कोशिश कर रही है। तब वहां पर अमेलिया अधिकारी को बताती है कि जिम्मी मेरे टाइम मशीन के माध्यम से पास्ट में जा चुकी है। नेक्स्ट सीन हम पास्ट में देखते हैं कि अमेलिया की माँ और जिमी एक पार्टी में आए हुए हैं जहां पहली हत्या होने वाली होती है। जिमी अपने माँ के पास जाती है और अपनी माँ के ग्रुप को बताती है कि आप लोग केयरफुल रहें, लेकिन ये लोग इसकी बातें नहीं सुनते और उसका मजाक उड़ाने लगते हैं और वो लोग जिमी को पार्टी से धक्का मार के बाहर निकाल देते हैं। लेकिन फिर भी जिमी हार नहीं मानती और उन चारों पर नजर रखती है। अगले सीन में हम देखते हैं पैम की फ्रेंड अपने बेडरूम में होती है, तभी अचानक उसकी नजर स्वीट 16 के मास्क पर पड़ती है और उसे वो अपना दोस्त समझती है। तभी वो किलर बेरहमी से उसके शरीर पर 16 बार चाकू से वार करता है और उसे मार देता है। उसकी आवाज सुनकर जिमी और पैम जल्दी से उसके कमरे में आते हैं, लेकिन उसे मरा देखकर पैम की हालत खराब हो जाती है। जिमी सावधानी से उसे पार्टी से बाहर ले जाती है और तब यहाँ पर पैम जिमी से पूछती है तुम्हें कैसे पता था इस खतरे के बारे में। तब जिमी वहां पर पैम को सच नहीं बताती और उसे कहती है कि मुझे भविष्य से वियन आते हैं और मैं उसी से समझ जाती हूँ, इसलिए मुझे ये बात पता थी। प्रेजेंट में हम देखते हैं कि क्रिस अमेलिया के पास आया है। क्रिस उससे कहता है कि हमेशा से यह जानना चाहता था, पहली लड़की जिसकी हत्या कर दी गई थी बेडरूम में नहीं गैराज में हुई थी, लेकिन अब अगर आप पास्ट की तस्वीरों पर नजर डालें तो हत्या का तस्वीर बेडरूम में दिखाई दे रहा है, जिस पर अमेलिया उसे समझाती है क्योंकि जिमी प्रेजेंट से पास्ट में चली गई है, शायद इसलिए अतीत बदल गया है। वह पुरानी तस्वीरों में अमेलिया भी जिमी को देखती है और थोड़ी देर बाद जिम्मी का उसे एक संदेश मिलता है जिसमें लिखा होता है कि आपकी टाइम मशीन में कंडक्टर की कमी थी, जिसके बाद अमेलिया फिर से टाइम मशीन बनाना शुरू कर देती है। पास्ट में हम देखते हैं जिमी अपने माँ के ग्रुप के साथ होती है जो अपने दोस्त की हत्या पर काफी दुखी हैं और यहाँ पर जिमी उन्हें एक पार्टी करने का आइडिया देती है वहां से दूर जाकर। अब उसी समय उनकी क्लास शुरू हो जाती है और जिमी यहाँ एक लड़के के पास बैठती है जिसकी लिखावट बिल्कुल वैसी ही थी जैसा उसके माँ के किलर का था। अब अगले दिन वो जिस घर में पार्टी करने आते हैं तब जिम्मी देखती है कि ये तो वही घर है जहां पर दूसरी मर्डर होने वाली है। पैम अपने ग्रुप और अपने अन्य फ्रेंडों को भी पार्टी में बुला लेती है। सभी लोग स्विमिंग पूल में काफी इंजॉय कर रहे होते हैं और दूसरी ओर जिमी बहुत परेशान दिखती है क्योंकि अभी तक उसे हत्यारे के बारे में कोई सुराग नहीं मिला था। आज जिस लड़की की हत्या होने वाली होती है उसके कमरे में पैम की एक दूसरी फ्रेंड लेटी हुई होती है। तभी किलर वहां पर उसे मारने आ जाता है और वह बचने के लिए वो लड़की वहां से चिल्लाते हुए भागती है और सभी लोगों को उसकी चीख सुनाई देती है। सब उसके पास दौड़कर आते हैं। इसके पहले कि वो लोग कुछ कर पाते उसके पहले वो किलर उस लड़की को मार देता है। जिमी और जिमी के डैड उस किलर को पकड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये किलर दोनों को मारकर धक्का देकर भाग जाता है और इस मर्डर की रिपोर्ट करते हैं क्रिस के पिता।
उसी समय अमेलिया की माँ आती हैं और जिम्मी को बताती हैं कि वो उनकी टाइम मशीन ठीक नहीं कर पाएंगी क्योंकि उसके बहुत सारे पार्ट फ्यूचर से हैं, लेकिन फिर भी मैंने एक टाइम मशीन का इंपॉर्टेंट हिस्सा बना लिया है। इसके लिए एक बड़े पावर हाउस की जरूरत पड़ेगी, जिसके बाद यह काम करना शुरू कर देगा। तभी जिमी को वहां पर एक ट्रक दिखता है जिसमें वही लड़का होता है जिसकी लिखावट उस किलर से मिलती जुलती है। जिमी उन सबको वहां पर छोड़कर ट्रक को चेक करने चली जाती है, लेकिन ट्रक में उसे खिलौना की जगह कुछ नहीं मिलता और लड़का भी काफी डर जाता है। और ये दोनों बात कर रहे होते हैं तभी वहां पर डॉग नाम का एक आदमी आता है जो पैम का क्लास फेलो होता है। वह उससे कहता है कि अगर कोई तुम्हें दिक्कत हो तो मुझे बताना, मैं कराटे चैंपियन हूँ, मैं हर चीज को बहुत ही आसानी से हल कर लेता हूँ। इसके बाद जिम्मी वापस अमेलिया के माँ के पास जाती है जो अभी भी टाइम मशीन के लिए एक बड़े पावर हाउस की तलाश कर रही होती हैं। तभी जिम्मी को एक झूला दिखता है जो पावर हाउस के रूप में काम कर सकता है। ये लोग उस झूले के मालिक के पास जाते हैं और मालिक को बताते हैं कि आपके झूले में कुछ गड़बड़ है और हम उसे ठीक करना चाहते हैं। वो झूला वाला सहमत हो जाता है और वहां से निकलकर चला जाता है। तब एमिलिया की माँ उस टाइम मशीन को उस झूले में जोड़ने लग जाती हैं और दूसरी ओर जिम्मी अब पैम के ग्रुप से मिलती है और उन्हें बताती है कि कल जिस लड़की की हत्या हुई थी वो गलत लड़की है, समय के अनुसार इसकी मर्डर होने वाली है और क्योंकि वो लड़की उसकी सही निशाना नहीं थी तो आज वह इस लड़की को मारने के लिए जरूर वापस आएगा, अगर हम सब मिलकर काम करें। अगले सीन में हम देखते हैं कि प्रेजेंट में एक अमेलिया अपनी टाइम मशीन को बना ली होती है और वो क्रिस को बताती है कि इसे चालू करने के लिए एक मेटल कंडक्टर की जरूरत है और क्रिस उस मेटल कंडक्टर को लेने चला जाता है। पास्ट में हम देखते हैं कि ये लोग किलर को पकड़ने का प्लान बना रहे होते हैं। तब जिमी उस लड़की को हॉरर हाउस में भेजती है जिसमें उस किलर को इस लड़की को मारना होता है। उनकी उम्मीदों के मुताबिक हत्यारा भी वहां पहुंच जाता है और उससे पहले कि उस लड़की को मारता उसकी नजर जिम्मी पर पड़ जाती है, जिसने पिछली हत्या में इस हत्यारे को पकड़ने की कोशिश की थी। वह सोचता है क्यों ना पहले जिम्मी को मार दिया जाए। जब वह जिम्मी पर हमला करने जाता है तभी जिम्मी बड़ी आसानी से खुद को हमले से बचा लेती है क्योंकि उसे भी सेल्फ डिफेंस आती है। इससे पहले कि हत्यारा उस पर जोरदार वार करता कि वहां पर जिम्मी के डैड और बाकी के लोग भी वहां पर आ जाते हैं। हत्यारे का ध्यान उन सभी से लड़ने पर होता है और इसी का एक लड़की उसकी पीठ में एक रॉड घुसेड़ देती है और वो मर जाता है। जब ये लोग हत्यारे का मास्क उतार कर देखते हैं तो वहां पर पता चलता है कि ये तो कोई और नहीं डॉग है जो जिम्मी को कुछ दिन पहले मिला होता है। लेकिन अब सवाल ये है आखिरकार इसने अपने क्लास फेलो को क्यों मारा। तभी इन लोगों को डॉग के गले में एक लॉकेट नजर आता है जिसमें एक लड़की की तस्वीर होती है। तब उस लॉकेट को देखकर पैम कहती है कि ये लड़की डॉग की फ्रेंड थी, वह बहुत ही मोटी और बहुत ही भद्दी दिखती थी, इसलिए हम लोग उसे बहुत चिढ़ाया करते थे। फिर एक दिन पैम के तीनों दोस्तों ने उसे पार्टी पर बुलाकर उसकी बहुत बेइज्जती की, जिसमें वो बहुत गुस्से में आकर बहुत ही ज्यादा ड्रिंक कर लिया और गाड़ी चलाकर खुद ही घर चली गई, जिसमें उसका एक्सीडेंट हो गया और वो मर गई।
डॉग को ऐसा लगता है कि उसके दोस्त की मौत के पीछे इन तीनों लड़कियों का हाथ है, इसलिए वह इन तीनों लड़कियों को मारना चाहता है। जिमी पैम को बोलती है कि आप लोग इतने बुरे काम कर सकते हो, मुझे इस बात की उम्मीद नहीं थी आप लोगों से। पैम जिम्मी से कहती है कि लेकिन मैं तो उस दिन थी भी नहीं वहां पर, लेकिन जिम्मी उसकी बात बिना सुने बाहर चली जाती है और उसे बहुत अफसोस होता है कि पैम जैसी बुरी लड़की उसकी मॉम है। अभी इनकी यही सब बातें चल रही होती हैं कि पीछे से स्वीट 16 के भेष में आकर कोई तीसरी लड़की को मार देता है जिसकी जान जिमी ने बचाई होती। यह देखकर सब डर जाते हैं। तब जिम्मी कहती है कि हमने असली हत्यारे को मार डाला है, मुझे लगता है कि यह हत्यारा फ्यूचर से आया है अमेलिया की टाइम मशीन का उपयोग करके। तभी हमें प्रेजेंट में दिखाया जाता है कि अमेलिया की हत्या कर दी गई है और पास्ट में हम देखते हैं कि प्रेजेंट से आई किलर ने पास्ट के न्यूज रिपोर्टर की भी हत्या कर देता है, यानी कि क्रिस के पिता की हत्या हो जाती है। इधर अमेलिया की मां टाइम मशीन को एक्टिव कर देती हैं और वो जिमी को बोलती हैं कि कम से कम तुम चली जाओ यहाँ से, और अगर तुम्हें कुछ हो गया तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। और हत्यारा उसे भी मारने के लिए टाइम मशीन के अंदर आ जाता है। किलर जिमी को मार डाला होता, लेकिन उसी बीच पैम वहां पर आकर उसको पीछे से आकर उसका गला पकड़ लेती है और किलर पलट के पैम से फाइट करने लगता है। किलर उससे अपना गला जल्द ही छुड़ा लेता है और दोनों पर साथ में ही हमला बोल देता है। टाइम मशीन एक्टिव होने के कारण झूला बहुत तेजी से घूमने लगता है, जिसके कारण टाइम मशीन में काफी प्रेशर बढ़ जाता है, जिसके वजह से उनमें से कोई भी हिल नहीं पा रहा होता है। लेकिन किलर किसी तरह धीरे धीरे पैम के पास पहुंच जाता है, इससे पहले कि वो पैम को चाकू मारे। इधर जिमी झूले का दरवाजा खोल देती है, जिसके वजह से पैम वहां से बाहर गिर जाती है और तभी हवा के दबाव के कारण हत्यारे का मास्क उतर जाता है, जिसके वजह से किलर का चेहरा रिवील होता है। ये कोई और नहीं बल्कि प्रेजेंट का न्यूज रिपोर्टर क्रिस होता है, जो प्रेजेंट में अमेलिया का टाइम मशीन का यूज करके पास्ट में आया होता है। इसी ने पैम को भी मारा ताकि स्वीट 16 की कहानी चलते रहे, क्योंकि लोग इस कहानी को धीरे धीरे भूलते जा रहे थे। लेकिन क्रिस हर बार उन लोगों को ये कहानी याद दिलाकर उससे पैसे कमाता था। इसके पहले कि जिम्मी मारी जाती, जिम्मी नेल गन का यूज करके क्रिस को मार देती है। अगले सीन में हम देखते हैं जिम्मी प्रेजेंट के टाइम में पहुंच जाती है और देखती है उसके मॉम डैड दोनों जिंदा हैं। उसने पास्ट को चेंज करके अपने पेरेंट्स को बचा लिया। आगे हम देखते हैं कि अमेलिया की मॉम जिम्मी से मिलती हैं और वो बताती हैं कि वो आज बहुत घबराई हुई थी। वो जानती थी कि आज की टाइम मशीन है तुम्हें इस समय में जरूर लेकर आएगी, और इसलिए भी घबरा रही थी कि अगर उस टाइम मशीन से किलर बाहर आ गए तो क्या होगा, इसलिए मैं एक बंदूक अपने पास छिपा रखी थी। और जिमी को एक किताब देती हैं जिसमें वो सारी बातें लिखी हुई होती हैं जो उसके पास्ट में जाने की वजह से इस किताब में बदलाव हो गया था। यहाँ पर हम देखते हैं कि जिम्मी का एक भाई होता है और अब दरअसल जिम्मी का नाम चेंज हो चुका होता है। ये कहानी एक सवाल छोड़ जाती है लोगों के मन में। दोस्तों, कैसा लगा हमारा ये एक्सप्लेन वीडियो, हमें कमेंट में जरूर बताएं और लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। बाय, मिलते हैं एक नए रोचक फिल्म के साथ।